40 Facts About पेंडा जो कि शादी तुम्हें पता हूँ लाइकी स्मुई का ओपनिंग सीन और एंड क्रडिस तो ये दोनों ही ट्रेडिशनल हैं जिनने हाथ से ड्रो किया गया था जो कि ट्रिब्यूर्ट था जैपनीज एनमे को जिनने हाथ से ड्रो किया जाता है और इनके लावे ये पूरी मुवी टोटली CGI है और अगर तुमने इस मुई के एंड कर इसको नहीं देखा तो उसमें बहुत थी कमाल की डिटेल्स हैं जिनने मैं वीडियो के एंड में बदाऊंगा क्योंकि पहले बात करते हैं इस मुई के ओपनिंग सीन के बारे में जोकि पू को एक ड्रीम होता है और इसमें बहुत थी कमाल की फॉर्षैडविंग की गई हैं लाइक इस ड्रीम में पू को जिस कोस्ट्यूम में दिखाए जाता है तो यही सेम कोस्ट्यूम पू कुंफु पंड़े 3 में पहनता है और ये बंदा जो कि पो को धमकाता है तो तुम्हें चबाना पसंद है शायद पहले तुम्हें मेरी मुठी पर चबाना चाहिए तो ये थर्ड मुई का मेन विलन काय है और बाद में दिखाएगे ये वूल्ज सेकेंट मुई में हमें एज वूल्फ फार्मी देखने को मिलते हैं और यहाँ जब पो अटेक करता है तो उसके पीछे से एक ड्रैगन निकल के आता है जो कि एक अरले हिंट था कि आगे जाके वो क्या बनने वाला है और जैसे ही पो अपने ड्रीम से उठता है तो काई के एक ड्रोईन यहाँ पो की रूम में बनी होती है नेक्स दिन में पो की डैड को ओन स्क्रीन दिखाने से पहले उसकी शेड़ो को एक पैंडा की शेड़ो की तरह दिखाए जाता है बट नेक्स चोट में रिवील होता है कि वो तो एक बतक है और यहीं से पो की ओरिजिन की मिश्टरी स्टार्ट हो जाती हैं जिनको नेक्स्ट मॉवीज में सौल के जाता है इस पुरी मोई में शुरू से सीफू पो को सिर्फ पैंडा कहकर ही बुलाता है क्योंकि उसे बिल्कुल भी विजवास नहीं होता कि पो ड्रैगन वोरियर बनने शुरू करता है आपको यगीने मैं तयार हूँ हाँ हो पो पो नाम तो उन सभी ने सबसे पहले इस मोई में ही सुना होगा बट इससे पहले ओरिजिनल ये नाम 1972 में रिलीज हुई इस कनफू टीवी स्ट्रीज में यूज किया गया था जिसमें इस ब्लाइंड करेक्टर का नाम होता है माश्टर पो और इसी करेक्टर को ट्रिब्यूट देते हुए इस मोई में पो का नाम पो रखा गया था तो ये है उसका नाम पो और अगर तुम टाइलंग के फैन हो तो ये वीडियो तुमें बहुत इपसंद आने वाली है क्योंकि इस मोई की वन उत बेस्ट टाइलंग के बारे में हैं, लाइकि इस सिन में ये प्रिजन वर्डन बड़े ही कौंफिदेन्स के साथ कहता है, इसका जुआप वो इस सिन में देता है और कहता है कि फ्यूरेज फाइव के हर एक मैमबर ने हजारों का सामना किया हुआ है, इससे कि टाइलंग के स्किट को गया था क्योंकि अगर फिरिस फाइब जो की सीफू के स्टूडेंट्स होते हैं तो उन में से हर एक मेंबर अगर हजारों के बराबर है तो टाय लंग तो इन से कहीं ज्यादा पाउरफुल है और शीफू का सबसे बेस्ट टूडेंट था तो उसके लिए इन हजार लोगों को यूज नहीं कर पाते तो इसलिए यहाँ खुद को फ्री करने के लिए टाय लंग सबसे पहले अपने इनीची पोइंट्स को फ्री कराता है ताकि फिर वो अपनी पावर्स का यूज कर सके और यहाँ पे टाय लंग के ऊपर ये एक टर्टल शैल रखा होता है जो कि एक चीज को सबसे जादा अववेड करते हो तो कई बार आपका सामना उसी से हो जाता है और ऐसा एक्जक्ट होता है टाय लंग को प्रीजिन में केड़ रखने के लिए इस मेसेनजर को पेश ता है और इसके फंक से ही टाय लंग के स्केप की शूरुवात होती है और फिर ना च ऐसे शीफू इस ड्राइगन स्क्रोल को हिरानी के साथ देखता है तो ऐसे ही सेम तरीके से टाइलंग इसे इस सीन में देखता है इसमें कुछ नहीं है इससे कि हमें विज्वले दिखाया गया था कि हाँ टाइलंग को शीफू नहीं पाला है Like father, like son टाइलंग इस मुई में ऐसा one and only character है इसकी स्टोरी को मुई के लिए सबसे जादा चेंज किया गया था क्योंकि टाइलंग की स्टोरी शुरू में एक विलन के हिसाब से कुछ जादा ही sympathetic थी बट बाद में इस character की स्टोरी में कुछ additional scenes एड़ किये गए लाइक यह जब वो गहों पे attack करता है और बाद में Shifu and Ogue को भी नहीं छोड़ता ताकि audience टाइलंग को किस थाली में खाया उसी में छेद वाला विलन समझने लगे और विलन के बाद तो बहुत हो गई यह बात करते हैं अपने hero के बारे में तो पो यहां Jade Palace के अंदर जाने के multiple attempts करता है बट finally जब वो इस scene में उड़ते हुए फर्स्ट टाइम प्रोपरली अंदर के view को देखता है तो उसके बाद ही मास्टर उगवे ड्रैगन वोरिय को सेंस कर पाता है इस scene में उगवे कहता है कि पो तब ही खाता है जब वो दुखी होता है एंड ट्रेनिंग कम्पलीट होने के बाद पो इस last dumpling को खाने की बजाए उसे शीफू को दे देता है मीनिंग के पो यहां बिल्कुल खुश है और इस scene में तुमने कुछ नोटिस किया अगर नहीं तो कोई बात नहीं क्योंकि यह बहुत ही fast है बट इस दिन के एक frame में शीफू को एक बहुत ही बड़ी smile करते दिखाया गया है representing that कि शीफू पो की ट्रेनिंग को बहुत ही ज्यादा enjoy कर रहा है और इसके बात जब हमें पोवन शीफू के बीच जीज जॉपस्टिक फाइट देखने को मिलती है तो यही रेफरेंस था जैकी चेन की fearless आइन 3 मुई के स्थीन का एं नॉर्मल लोगों की मुकाबले पो जैसे मोटे लोगों और जानवरों में प्रेस्टर पॉंट्स को डूणना बहुत ही जाना डिफिकल्ट होता है एस कंपेर टू पतले लोग और पो का यही मोटापा इस फाइनल वाइट में उससे प्रोटेक करता है इसकी विए से टायलंग के प्रेसर पॉंट अटैक्स उस पे काम ही नहीं करते इस दिमें टायलंग पो से पूछता है और इसके थोड़ी दिर पाइट टायलंग के साथ ऐसा ही होता है इस मुई में हमें जितना भी एक्शन और कंफू देखने को मिला है तो इसके लिए इस मुई के एनिमेटर्स ने 6 गंटे के कंफू क्लासेज ली दी ताकि वो इस मुई में accurately कंफू मुउस को दिखा सके जिसके बाद इस मुई को बनाने में टोटल 4 साल लगे है क्योंकि डिरीमवक्स के VFX सुपर्वाइजर ने इस मुई की एनिमेशन को सबसे कॉंपलेक्स बताया था स्पेसलेस ब्रीजफाइट सीक्वेंस को जिस पे एनिमेटर्स ने प्रोटेस्ट भी की थी कि उन्हें पता ही नहीं है कि वो ऐसे कॉंपलेक्स सीन को कैसे क्रियेट करेंगे जो कि मुई के डिरीक्टर्स को एक उपर्चियनटी के तरह लगा लाइक बो का फाइसे पान्डा पर बेस्ट था जिसे बीर स्टाइल कुंफू का गया थ revisitуль अनिमेल करेक्टर्स डीफरेन्ट तैप के र्यल अनिमले पर बेस्ट थे लाइक बो बेस्ट आग जएट बैंडा पर टैलंग इस बेस्ट उन सिनो लेपर Master Oogway is based on Golden Galapagos Tortus and Master Shifu is based on Red Panda और ये वीडियो भिलाने से पहले तक मुझे पता ही नहीं था कि Shifu एक्चल में एक पांडा है और अब बात कर लेते हैं समुई के वोईस एक्टर्स के बारे में जिनमें पोगो वोईस दी है चैक ब्लैक ने Shifu is voiced by Dustin Hoffman Master Oogway को आवाज दी है रंडल टकीम ने ताइलंग को आवाज दी है येन मैक शेन ने टाइगरस इस वोईस्ट बाइ एंजलीन जोली Mantis is voiced by Seth Rogen Finding the right nerve points under all this Fat Fur? I was gonna say fur Vyper is voiced by Lucy Liu What are you talking about? This is amazing! Corinne is voiced by David Cross That smells good! Oh, you are a really good cook! And monkey को आवाज दी है जगी चैने And Poe के इस ड्रीम में जो ये करेक्टर Poe को खुबसूरत बताती है तो इसे आवाज दी है Tanya Header ने The wife of Jack Black And Mr. Pink जो किकी नूडल शॉप को चलाता है तो इसकी ये occupation एक्चलों में इस करेक्टर के वोईस एक्टर James Hong के फादर पर पेस्ट थी जो किकी नूडल शॉप चलाया करते थे और फिर यही चैज मिस्टर पिंग को मुई में करते दिखाया गया है और इस पुरी मुई में पो के फादर का नाम एक बार में मैंशन नहीं किया गया है जो कि होता है Mr. Pink जो नाम बाद में हम इस सीक्वल्स में सुनने को मिलता है और इस सेर में Mr. Pink को स्टेबल नंबर्स को मेंशन करता है जो कि होते हैं 2, 5, 7 और 12 जो कि एक तरह से पैटर नंबर्स होते हैं क्योंकि प्रिविएस दो नंबर्स को मिलाने से नेक्ट नंबर बनता है लाइक 2 और 5 को मिलाने से बनता है 7 और 5 और 7 को मिलाने से बनता है 12 यह मैंने ऐसे ही नोटिस कर लिया मुझे लगा कि तुम्हें बताओ यहाँ पर जो पोप फ्यूरिस 5 को नूडल्स खिलाता है तो सभी उसकी बहुत ही तारिफ करते हैं यह बहुत बढ़िया है और यहाँ पोप ने टैड की सिक्रेट इंग्रीडियंट को भी मैंशन करता है बट उसके बीना भी वाईपर उसे बहुत ही टेस्टी बताती है यह तुम क्या कह रहो यह तो कमाल का है वाह तुम वाकई बढ़िया मावर्ची हो जो की एक अरली हिंट था कि कोई सिक्रेट इंग्रीडियंट है ही नहीं यह तुम क्योंकि जब मैंने यूट्यूब स्टार्ट किया था तो हर एक नहीं यूट्यूबर की तरह है मैं भी टीप्स, ट्रिक्स और किसी सिक्रेट इंग्रीडियंट को ढूणने में लगा हुआ था कि कुछ ऐसा मिल जाए जिस्ते की मेरी हर एक वीडियो पे अजारों, लाखों और मिलियंस में व्यूज आए बट ऐसा कुछ भी नहीं होता तो कि हमें धीरे धीरे खुद पे विश्वास करके अपनी मेहने सक्सेस और फेलियर से सीकर खुद को ही एक सिक्रेट इंग्रीडियंट बिनाना पड़ता है और इस मूव में ड्रेगन स्क्रोल का मीनिंग उसका ट्रू सिक्रेट बहुत ही जादा सिंबल है जो कि है believe in yourself खुद पे विश्वास करो एन मास्टर उग्वे ड्रेगन स्क्रोल को इसलिए क्रेट करता है ताहिए आगे जाके जीसे भी ये मिले वो उसका ट्रू मीनिंग समझ बाए बट टाइलंग को देखके वो समझ जाता है इसका मीनिंग उसे समझ में नहीं आएगा तो इसलिए उसे वो नकार देता है एन देन पो को लेटी सही बट उसे ड्रेगन स्क्रोल का रियल मीनिंग समझ में आ जाता है कि खुद स्पेसल बनने के लिए हमें किसी सिक्रेट पावर एंड सिक्रेट इंग्रीडिन्ट की जुरुत नहीं होती मास्टर उगवेस मुई में एक वाइस टर्टल होता है जो कि फ्यूचर के एवेंट्स को प्रडिक करता है जो कि बहुत ही कमाल की एंशेंट डिटेल है प्यूचर के एवेंट्स को प्रडिक करने के लिए यूज किया जाता था इस सीन में अगर तुम नोटिस करोगे तो मैंटिस की बैक पे एक सिंबल बना होता है जो कि एक चाइनीज आर्ट करेक्टर है जिसे शाओ कहा जाता है और इसका मेनिंग होता है लुचैविटी जानी लंबी उमर तो यहां हमें मंकी के जुझे जंप दिखाई जाती है यह वन अफ दो सिगनेचर मूव है जगी चैन का वोइस्ट मंकी तो इस सीन में पोग धीरे धीरे चलने के चक्र में फलोर को ही तोड़ देता है और इसके बाद शायदी तुमने नोटिस किया हो बट मॉर्निंग में इसे ऐसा ही टूटा हुआ दिखाए जाता है जो कि एक बहुत ही कमाल की कंटिन्यूटी डिटेल है और जैसा कि मैंने बताय था कि मॉवी में टायलंग एक Sunno Leopard होता है ओ होता है जाएट पैंडा और शीफू होता है रैड पांडा और रियल वर्ल्ल् kull में यानी रियल्टी में Sunno Leopard पांडस का सिकार करता है जोकि टायलंग को हमें इस मॉवी में करते दिखाया गया है और इस सीन में ये तुमने जरूर मिस किया होगा, तो जब टायलंग शीकू पर अटैक करता है, तो यहाँ पर उसकी हीप या किसी हड़ी को तोड़ देता है, जिससे क्रैक की आवाज आती है, ध्यान से सुनना, और फिर शीफू की यही इंजरी हमें इस सीन में दिखाई जाती है, जब वो लंगडाते हुए चलता है, और अगर तुमने इस मोगी एंट कर्डिस को नहीं देगा, तो तुमने बहुत ही आस्सम डीटेल्स मिस की हुई है, लेकि यहाँ पो को अपनी ट्रेनी को सही तरीके से करते दिखाय गया है, जिसमें वो अपने फर्स्ट टैम में बहुत ही बूरी तरहां फेल होता है, तो मैंने कैसा किया, अब सिस्तर शून्य है, उसके बाद यहाँ मैंटिस वाइपर का वो हाल करती है, जो किसे ही मुस्ने पो के साथ किया था, इसके बाद मंकी को अपने उन कूकीज को डूणते वे दिखाय जाता है, जिनको पो इस सीन में खाता है, और नेक्स्ट यहाँ पो, ड्रेगन से क्रोल में, इन बनीज को उनको चेहरे दिखा रहा होता है, और यह मेरा सबसे फेवरेट है, जिसमें टाइग्रेस मास्टर शीफू की नकल करती है, वो अभी शीफू के सामने, जैसा पो ने इस सीन में किया था, और यहाँ उस कलर्स को ठीक कर दिया जाता है, इसे पो इस सीन में तोड़ता है, एंड लास्ट पो अपनी इस फ्यूरिस फाइव की टोई कलेक्शन में, खुद की डोल उको भी एड़ कर देता है, और इसके बाद आता है पोस्ट क्रेटिस सीन, जिसमें एक बहुत इकमाल की डिटेल, तो इस सीन में शीफवक बीच को उगवाने के बाद करता है, इसके बाद उगवे कहता है, और इसी बीच को एंड में हमें, एक छोटे से पोधे के रूम में दिखाय गया है, और आट वेरी लास्ट, क्या इस मुई में दिखाय गया, मूर्शी फिंगर होल्ड रियल है, तो इसका जवाब है, और आगे कुनफू पैने टू, त्री और फॉर की फैक्ट वीडियोज भी आने वाली हैं, तो चैनल को स्ट्राइब जूड कर लेना, तब तक तुम मेरी कनफू असल की फैक्ट वीडियो को देख सकते हो, इसके बाद डेफिनेटली तुम इस मुई को और भी जादा अपसंद करने लगोगे,